प्रशासन और शासन को बार बार अवगत कराने पर भी कोई सुनवाई नहीं की जाती यहां तक कि प्रशासन शासन इस तरहा है कि बापू के तीन बंदरों की तरहा कहानी को सच किया जा रहा है आज तोर पर शासन और प्रशासन इस तरहां चल रहा है कि ना तो बुरे कार्य को देखेंगे ना बुरा कार्य करने से रोकेंगे और ना ही बुरा कार्य रोकने वालों की सुनेंगे इसी तरहां का ये मामला जिला हमीरपूर के ब्लोग सुमेरपूर के अंतरगत आने वाले गाउं टेड़ा का है जहां पर गाउं में पावर हाउस होने के बावजूद भी गाउं के लोगों को सही बोलते नहीं मिल पा रहा है जिसके कारण गाउं में भीशन गर्मी का मुकाब अवगत कराया अवगत कराने के बाद जही ने आश्वासन देकर लोगों को सहानू भीति दी कि आपके कारे को जल से जल कराया जाएगा उसी तरफ लोगों का कहना है कि प्रशासन द्वारा आश्वासन दिया गया है देखा जाता है कि प्रशासन से गलती से लापरवाही होती है या प्रेशासन जानगूच कर लापरवाही कर रहा है राजू कि वारी जन्नक अबरेता ग्राम तेड़ा आप समस्या तो बहुत बड़ी है समस्या से जूज रहे हैं आम अकेले नहीं जूज रहे हैं यह माली यह पूरा महला हमारा महला का पर आदा गाउं इस परेशानी से जूज रहा है 20,000 की आबादी है अब 20,000 की आबादी में तीन जान खारम लखे गए हैं है ना अब एक ट्रांग जो रखा गया है तो इतना भूप में तेले नहीं हो तो लाइन मैं कहते हैं तेल नहीं इतली चल नहीं पा रहा है तो बदलाव नहीं हो रहा है बिल बराबर देते हैं हम लोग की इतना परिसान है हमारे घर में जा करके डेखिए पंखे बिलकुर इतने झालाइट नहीं पाते हैं और पानी पीने के लेकिन बोल्टेज कम होने कारण जो है लाइट आना ना वेकार है जो है क्या चाहिते हैं चाहिते हम यह है कि मतलब इसको जिस तरह पावर कम से कम आता था तुम्षा में इसको पावर नाफ ने रिटाप रहा है तो पावर बनाने की बात कर रहें पावर बड़े हैं आप ने अपर यहा पर शयाद्य कर्वाज होई है बाड इन शॉर्मिश डीज से कह लिए से नीवेजन किया ड़ोग निवेजन कर तprogram परिसेंद भूत के जना से दो घृता है वहां दो canceled तो इसमें आप किसको लापरवाई में आप जटाएंगे अब यह लापर वही है इसासन की लापरवाई पर यह दब काम हो रहा है जो है हम तो चाहते हैं कि कार जो है चले है पढ़िया नहीं तो मैं आपको बता दू जनता बहुत उग्र है और रोड पर आजागी आन्दोलन चालू हो जाएगा इसमें दोरा नहीं वह इसे मर रहा है तो इसे मरेंगे फिर का है तो इसको जल्दी से जल्दी इसका निवारण किया जाए अनि बाद में द्रूस न दिया जाए हम सिर्फ यह कहना चाहें